दोस्तों, आपने कभी ना कभी Speed Post और registered post के बारे में सुना ही होगा और आपने ये ज़रूर सोचा होगा कि आखिरकार ये Speed Post और registered post होता क्या है और इन दोनों में क्या अंतर है। अगर आप भी Speed Post और registered post के बारे में सही जानकारी पाना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें बिना स्किप किए हुए। दरअसल Speed Post आज के समय में काफ़ी चल रही है। Speed Post द्वारा की गई पोस्ट को एक निश्चित समय तक पोस्ट किया जाता है, मीन्स Speed Post एक टाइम बाउंड पोस्ट है। वहीं पर registered post की बात करें तो registered post को एक सिक्योर पोस्ट के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, Speed Post की बात करें तो इसकी शुरुआत भारतीय डाक विभाग द्वारा 1986 में पोस्ट की समयबद्ध डिलीवरी प्रदान करने के लिए की गई थी। इस सेवा को भारत के सभी स्थानों में तेज और सुरक्षित डिलीवरी के लिए की गई थी। यह दुनिया के विभिन्न हिस्सों में एक उत्कृष्ट वितरण नेटवर्क प्रदान करने के लिए निर्मित की गई है। जैसा कि डिलीवरी रिसीवर के पते पर किया जाता है, डिलीवरी लेने वाले व्यक्ति का पूरा नाम और सिग्नेचर और वितरित किए गए लेखों की संख्या को डिलीवरी स्लिप में दर्ज किया जाता है। Speed Post में आप अपनी पोस्ट को ट्रैक कर सकते हैं और आमतौर पर Speed Post को पहुंचने के लिए दो से तीन दिनों का समय लग जाता है। और वहीं registered post की बात करें तो registered post को हिंदी में पंजीकृत डाक कहा जाता है। यह भी एक भारतीय डाक विभाग की सेवा होती है जो एक सामान्य डाक के समान है। यह एक सिक्योर डिलीवरी के रूप में जानी जाती है। डिलीवरी के समय प्राप्तकर्ता के सिग्नेचर और डिलीवरी के प्रमाण जैसी अतिरिक्त सुविधाएं भी मिलती हैं। यह एक साधारण पोस्ट के समान होती है जिसमें पार्सल को अपने गंतव्य तक पहुंचने में आमतौर पर दो से पाँच दिनों का समय लग जाता है। Speed Post और registered post में कुछ सामान्य अंतर हैं, जैसे कि speed post registered post की तुलना में जल्दी डिलीवरी हो जाती है। जहां Speed Post को दो से तीन दिनों का समय लग जाता है पहुंचने में, तो वहीं registered post को दो से पाँच दिनों का समय लग जाता है। Speed Post सेवा एक सस्ती कीमत पर उपलब्ध है, जबकि registered post की वैल्यू Speed Post से ज़्यादा होती है। अब बात रही कि दोनों में सबसे अच्छा कौन है, तो आप अपने ज़रूरत के अनुसार इन दोनों में से किसी का चयन कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आपका कोई क्वेश्चन रह गया हो Speed Post या registered post से जुड़ी हुई, तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।